दोस्तों नमस्कार। हरियाणा की खाली हुई राज्यसभा की सीट पर अब जल्दी ही कभी भी चुनाव की घोषणा हो सकती है। चुनाव आयोग कभी भी उसके लिए चुनाव कार्यक्रम का ऐलान कर सकता है ताकि उस राज्यसभा की खाली सीट को भरा जा सके। जब ये राज्यसभा की सीट खाली हुई तब और उससे पहले भी खासकर कांग्रेस के अंदर विभिन्न प्रकार की चर्चाएं थी। दीपेंद्र हुड्डा जब लोकसभा चुनाव के लिए टिकट की बात चलती थी तो कांग्रेस का एक गुट कहा करता था कि दीपेंद्र हुड्डा अगर लोकसभा के मेंबर बन गए तो फिर राज्यसभा की सीट खाली हो जाएगी, और वो हो गया, राज्यसभा की सीट खाली हो गई। और जो शक था कांग्रेस के लोगों को कि दीपेंद्र हुड्डा के ये सीट खाली होने के बाद इस पर फिर कांग्रेस नहीं आ पाएगी, अब लगभग होना भी वही है, क्योंकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो पहले ही चुनाव से किनारा कर चुके। भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो पहले ही कह चुके कि भैया सोलह विधायकों का जुगाड़ कर लो, अट्ठाईस हम दे देंगे तो बात बन जाएगी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस सीट को लेकर दमादम है। यानी कि जो हरियाणा की पांच राज्यसभा की सीटें हैं, पांच राज्यसभा के जो सदस्य बनते हैं हरियाणा से, उनमें से चार तो पहले ही भारतीय जनता पार्टी के हैं। बची हुई एक सीट पर भी भारतीय जनता पार्टी अपना झंडा लहराने के लिए तैयार है। बस इंतजार है तो चुनाव के कार्यक्रम का। लेकिन इस बीच नजर इस बात पर है कि आखिर भारतीय जनता पार्टी अपना रथी किसको बनाएगी। ऐसा कौन सा नेता होगा जिस पर भारतीय जनता पार्टी इस सेहरा सजाएगी, क्योंकि अब ये सेहरा सजना है, इसके अंदर रण तो होना नहीं। जिस सीट के लिए, जिस सांसद बनने के लिए लोग कई प्रकार के पापड़ बेलते हैं, वो भारतीय जनता पार्टी को थाली में परोसकर मिलनी है, ये तो तय है। लेकिन रथी कौन होगा, सेहरा किसके सिर पे सजेगा, इंतजार उस प्रत्याशी का भी है। किसको भारतीय जनता पार्टी अपना चेहरा बना करके इस राज्यसभा की सीट पर विराजित करेगी, इस पर तमाम सियासतदानों की नजर है। क्योंकि ये नजर जो रहेगी, ये जो चेहरा सामने आएगा, ये अगले चुनाव के लिए भी कहीं ना कहीं बीजेपी की रणनीति को तय करेगा। चर्चाएं कई चलती हैं, कई बार नाम चलता है Kiran Choudhary का, जो हाल ही में कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुई, अपनी बेटी को भी साथ ले गई, निवर्तमान पूर्व सांसद बेटी को, विधायकी बरकरार रखी हुई है अभी। उन दोनों मां बेटी के जाने के बाद चर्चा ये चली कि Kiran Choudhary के रूप में चौधरी बंसीलाल परिवार और उनकी विचारधारा को साधेगी क्या कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी।
फिर दूसरा नाम चलता है कि क्या कुलदीप बिश्नोई को लेंगे। कुलदीप बिश्नोई को राज्यसभा का सदस्य बनाकर उनका पारितोषिक दे दिया जाए और चौधरी भजनलाल की विचारधारा के लोगों को अपने साथ जोड़ लिया जाए। और या फिर जो आजकल चल रहा है भारतीय जनता पार्टी जिस तरफ ज्यादा रुझान किए हुए है वो है बी सी, एस सी और हरियाणा की बात करूं तो फिर ब्राह्मण चेहरा भी जरूरी है। क्या इनमें से किसी पर दाव खेलेगी? वैसे अगर मैं आपको बताऊं तो भारतीय जनता पार्टी अभी तक एस सी को भी राज्यसभा में भेज चुकी है, बी सी भी जा चुका है, ब्राह्मण भी जा चुका है और जाट भी जा चुका है। जाट के रूप में सुभाष बराला हैं, ब्राह्मण के रूप में कार्तिकेय शर्मा हैं, एस सी के रूप में अगर देखें तो फिर एस सी सांसद पवार साहब वहां पर हैं, किशन लाल पवार, और बी सी चेहरा भी जा चुका है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। अब बात यह आ जाती है कि क्या कौन सी राजनीति साधेगी। जब दोस्तों किरण चौधरी और श्रुति चौधरी शामिल हुए तो तभी से यह कयास लगना शुरू हो गया कि किरण चौधरी को राज्यसभा का बतौर तोहफा दिया जा सकता है, क्योंकि वर्तमान के समय में जबकि कांग्रेसी दमादम है निन्यानवे सीट जीतकर, भारतीय जनता पार्टी के पास दो सौ चालीस सांसद बनाने के बाद भी वो खुशी नहीं है जो निन्यानवे जीतकर कांग्रेस खुश है। इस लिहाज से ऐसे में कांग्रेसी नेता को तोड़ करके, और वो भी एक बड़ी विचारधारा, चौधरी बंसीलाल का नाम हरियाणा की राजनीति में बड़ा नाम है। हालांकि बंसीलाल जी की जो विचारधारा को कितना फॉलो करती हैं किरण चौधरी, ये तो चर्चा का विषय नहीं है। ये तो सियासी लोग जानते हैं कि किरण चौधरी ने कितना फॉलो किया चौधरी बंसीलाल को, या चौधरी बंसीलाल का कितना रहा। खैर ज्यादा जाएंगे चर्चा बड़ी हो जाएगी, लेकिन चूंकि नाम जुड़ा है उनके साथ चौधरी बंसीलाल का, तोशाम की विधानसभा सीट जुड़ी है उनके साथ में, और चौधरी बंसीलाल की पुत्र वधु हैं वो सुरेंद्र सिंह की धर्मपत्नी वो हैं ही। इसके साथ साथ क्या जाट समाज को साधने की बात भी रहेगी, क्योंकि जाट मतदाता भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत जरूरी है और बी जे पी की सोच है कि, कि किसी भी प्रकार से जाट मतदाताओं को अपने करीब लाया जाए। भले ही सुभाष बराला बना दिए गए, लेकिन क्या किरण चौधरी को ला करके उस क्षति को पूर्ति करने के लिए और या फिर जाट समाज के अंदर अपनी से बढ़ाने के लिए ये वाला दाव खेल सकती है भारतीय जनता पार्टी। दूसरा नाम आता है कुलदीप बिश्नोई का। कुलदीप बिश्नोई भी जिस प्रकार से किरण चौधरी चौधरी बंसीलाल का नाम के साथ चलती हैं, तो कुलदीप बिश्नोई तो चौधरी भजनलाल के पूरी तरह से सर्टिफाइड विरासतधारी हैं, सर्टिफाइड वारिस हैं उनके चौधरी भजनलाल के, क्योंकि चौधरी भजनलाल की जो सियासत थी, उनके जो सियासी लोग थे वो सभी कुलदीप बिश्नोई के साथ रहे।
और अगर कहें तो कुलदीप बिश्नोई भी वही नेता हैं कि वो भी कांग्रेस छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आए थे और कुलदीप बिश्नोई ने भारतीय जनता पार्टी में आकर के उनके विधायकों की संख्या चालीस से इकतालीस कर दी थी। यानी कि भव्य बिश्नोई को विधानसभा का उपचुनाव लड़वा करके जहां कुलदीप ने अपने बेटे को राजनीतिक रूप से सेटिंग करवा दिया, यानी कि पॉलिटिकल सेट कर दिया, वहीं साथ साथ ही भारतीय जनता पार्टी को भी फायदा हुआ। कुलदीप बिश्नोई के भारतीय जनता पार्टी में जाने से चौधरी भजन लाल की सोच के लोग भी, सोच के मतदाता भी, उनको भी कुलदीप बिश्नोई ने कहीं ना कहीं साथ जोड़ा। इसके साथ साथ अगर चलें तो फिर कुलदीप बिश्नोई ने, क्योंकि राजस्थान के विधानसभा चुनाव में भी वो राजस्थान के सह प्रभारी थे, उस चुनाव के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी को जबरदस्त सफलता मिली और बिश्नोई मतदाताओं का पूरा सहयोग मिला। तो क्या कुलदीप बिश्नोई को पारितोषिक मिल सकता है? आगे बढ़ने से पहले अगले नाम और जोड़ूं तो आपके साथ एक चर्चा और जरूर कर लें। जो मैंने आपके साथ किरण चौधरी और कुलदीप बिश्नोई के नाम जोड़े, जो इनके पॉजिटिव मैंने बताया, तो इनके कुछ नेगेटिव भी हैं। किरण चौधरी के भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के बाद जो सबसे बड़ा जो बयान हुआ, जो सबसे बड़ा विस्फोट हुआ, वो चौधरी धर्मवीर ने किया, भिवानी के सांसद ने। उन्होंने कहा कि किरण चौधरी के आने के बाद में वो जो उनका बयान था वो ये प्रतीत करता है कि वो असहज हैं। कह दिया कि अगला चुनावी राजनीति में नहीं रहूंगा, और ये भी कहा कि जिनकी वजह से कांग्रेस छोड़कर आया था उनको भारतीय जनता पार्टी ने अपने साथ मिला लिया। भले ही चौधरी बंसीलाल की विरासत की राजनीति करने वाली किरण चौधरी आज मनोहर लाल की शान में कसीदे पढ़ रही हों, लेकिन राज्यसभा की सीट उनके लिए इतनी भी आसान नहीं है। अगर अगला नाम मैं आपसे कुलदीप बिश्नोई का कहूं तो कुलदीप बिश्नोई भले ही लोकसभा चुनाव में बाद में मन तो गए हों रंजीत चौटाला के लिए, लेकिन आदमपुर की हार तो कुछ संकेत देती है। चाहे वो ये संकेत दे कि कुलदीप बिश्नोई ने भीतरघात की उनके समर्थकों ने, और या फिर अगर भीतरघात नहीं थी, कुलदीप बिश्नोई मन से साथ थे, तो फिर तिलिस्म टूट रहा है कुलदीप बिश्नोई का आदमपुर के अंदर। दूसरा संकेत ये है। और सबसे बड़ी बात यह कि कुलदीप बिश्नोई के साथ जब से वो भारतीय जनता पार्टी में आए हैं, उनकी रूठन मनावन भी खूब चली है, नाराज भी बहुत हुए हैं। एक बार उस बात पे नाराज हुए जब मनोहर लाल ने चौधरी भजन लाल को बिना नाम लिए हुए बयान दिया। उसके बाद में टिकट ना मिलने की नाराजगी, मंत्री बेटे को ना बनाने की नाराजगी, ये नाराजगी, वो नाराजगी, कई नाराजगियां कुलदीप बिश्नोई की। ये उनका ये कुलदीप बिश्नोई के लिए ड्रॉबैक भी हो सकता है।
यानी कि जो इनके पॉजिटिव हैं वहीं कुछ नेगेटिव भी है। अगर अब बात करें कि अगर किरण चौधरी और कुलदीप बिश्नोई इन दोनों के बाद किसी और चेहरे पर अगर नजर डाले भारतीय जनता पार्टी, तो फिर नजर तो किसी ब्राह्मण चेहरे पर भी जाएगी। रामविलास शर्मा बहुत दिन से खाली हैं, पंडित रामविलास शर्मा, और पंडित रामविलास शर्मा भी भारतीय जनता पार्टी की राजनीति के, अगर मैं ये कहूं कि हरियाणा के एक स्तंभ हैं, हरियाणा के एक स्तंभ हैं, एक युग पुरुष कह सकते हैं उनको भारतीय जनता पार्टी का। मैं इसलिए कह रहा हूं युग पुरुष कि अटल आडवाणी जहां देश के अंदर केंद्र के अंदर सक्रिय रहा करते थे, तो फिर हरियाणा के अंदर रामविलास शर्मा भारतीय जनता पार्टी में उतने ही जरूरी थे। महेंद्रगढ़ से विधानसभा का चुनाव हारने के बाद भले ही राजनीतिक रूप से वैराग्य की तरफ हो रामविलास शर्मा, लेकिन हसरत तो उनकी भी जरूर होंगी। कहीं बात चलती थी कभी कि रामविलास शर्मा को राज्यसभा में भेजा जाए और या फिर कहीं का राज्यपाल बनाकर एडजस्ट कर दिया जाए। अब उनको भारतीय जनता पार्टी उनके एडजस्टमेंट कहां सोचेगी, क्योंकि विधानसभा चुनाव के लिहाज से तो अब वो दौर रहा नहीं। बीजेपी के अंदर एक रिटायरमेंट की एज भी है और कुलदीप रामविलास शर्मा शायद उस एज के नजदीक नजदीक भी पहुंच चुके हैं। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी और किस चेहरे पर सोच सकती है? क्या किसी पंजाबी नेता को भी राज्यसभा में भेजा जा सकता है? क्योंकि हरियाणा भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बनाने की चर्चा चलती थी संजय भाटिया को, वो अभी तक हुआ नहीं। मनोहर लाल हरियाणा के मुख्यमंत्री थे, भले ही उनको केंद्र में वजीर तो बना दिया गया, केंद्र सरकार के मंत्री तो हो गए, लेकिन कहीं ना कहीं आज भी बात तो चलती है कि पंजाबी समुदाय को भी उसका और भी हक मिलना चाहिए। और फिर बात यह आ जाती है कि क्या ओ बी सी और एस सी राजनीति को साधने के लिए भारतीय जनता पार्टी क्या राज्यसभा की सीट उनको भी नजीर कर सकती है? किसी एस सी या बी सी समाज के नेता को भी यहां पर स्थापित किया जा सकता है? सुनीता दुग्गल का लोकसभा का टिकट काट दिया गया था, क्या सुनीता दुग्गल भी स्थान पर हो सकती हैं, क्योंकि वो बड़ी दलित नेत्री हैं। हरियाणा के अंदर भले ही उनको टिकट चुनाव का नहीं मिला, लेकिन वो एक सुशिक्षित दलित नेत्री की श्रेणी में वो भी हैं। ये बहुत सारे सवाल हैं कि क्या भारतीय जनता पार्टी किसी बड़े चेहरे को यहां पर एडजस्ट करेगी और या फिर अपने किसी पुराने कार्यकर्ता को समायोजित करेगी। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या किरण चौधरी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से राज्यसभा की कैंडिडेट हो सकती हैं? क्या कुलदीप बिश्नोई, जो कि इस समय अपनी फील्डिंग जमाने में लगे हुए हैं, वो कैंडिडेट हो सकते हैं? और या फिर क्या भारतीय जनता पार्टी इन दोनों चेहरों पर जाने की बजाय किसी अपने पुराने चेहरे पर दाव खेल सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें देश रोजाना।